हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज से हम लोग अपना सिविल कोर्ट का जो वैकेंसी निकला है, कलर्क, स्टेनो, राइटर का या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव लेवल का, जिसमें इंग्लिश पूछा जाता है दोस्त, इंग्लिश का आज हम लोग बेस शुरू करने जा रहे हैं। मतलब इंग्लिश आज यहीं से शुरू होगा। अगर हम लोग यहाँ से अगर ढंग से पढ़ना शुरू करते हैं तो इंग्लिश का एक भी क्वेश्चन आपसे नहीं छूटने वाला है। हर प्रॉब्लम को आप लोग हैंडल करेंगे। याद होगा हमारे पिछले वीडियो में हम बनाए थे, पानी की टंकी में छुपा है सफलता का राज। आई बॉल में हम डाल देंगे, आप देख लीजिएगा कैसे एक इंसान सफल हो सकता है एक पानी की टंकी से, कैसे उसका लाइफ ग्रो कर सकता है एक पानी की टंकी से। बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है दोस्त, लेकिन इसमें बहुत सारा मीनिंग है, बहुत सारा थीम है। आपको क्या करना है, ध्यान से देखना है, उसको समझना है। अगर आप चाहते हैं लाइफ में ग्रो करना तो आपको भी बिल्कुल उसी तरह से पहले अपने फाउंडेशन को मजबूत करना पड़ेगा, तब जाकर आप बहुत ज़्यादा ग्रो कर सकते हैं। Sky is the limit for you. आप स्काई को टच कर सकते हैं दोस्त, बस ध्यान देना है। तो आज उसी का हम लोग बीज बोने जा रहे हैं, कैसे सफल हो सकते हैं। इंग्लिश का कोई भी क्वेश्चन आएगा आप बढ़िया से अटेम्प्ट कर सकते हैं दोस्त। तो आज शुरू करेंगे पार्ट्स of Speech का बेस वर्ड्स। आप जानते होंगे शब्द कैसे बनते हैं, हम लोग बचपन में पढ़े थे सर, वर्णों के सार्थक मेल को शब्द बोलते हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वर्णों के सार्थक मेल को शब्द बोलते हैं, बहुत अच्छा बात है। अब शब्द कितने तरह का होता है? तो याद होगा हम लोग जब पार्ट्स of Speech पढ़ रहे थे तो उसमें हम लोग बात किए थे कि कोई भी जो वाक्य हम लोग बोलते हैं जिसका सार्थक एक अर्थ निकलता है वो बहुत सारे शब्दों से मिलकर बने होते हैं, और वो बहुत सारे शब्द क्या होते थे, आठ होते थे, जो पार्ट्स of Speech हम लोग पढ़ते थे दोस्त, अगर आपको वो भी याद होगा तो। अब उससे एक स्टेप पीछे चलते हैं दोस्त, आगे नहीं, हम लोग यहां पर अब एक स्टेप पीछे चलेंगे, बैकवर्ड इंटीग्रेशन करेंगे। आखिर शब्दों को समझने की कोशिश करेंगे कि शब्द आखिर बनते कैसे। ठीक है, आप यहां देख रहे होंगे पार्ट्स of Speech हम लोग लिखे हैं। समय बचाने के लिए दोस्त, अदरवाइज इतना लिखते तो हम लोग को बहुत समय लग जाता, समय कम होना चाहिए ताकि हम लोग फटाफट चीज़ों को समझ पाएं और क्रक्स जान जाएं। कम समय में ज़्यादा पढ़ने का हम लोग को आदत होना चाहिए। तो जो पार्ट्स of Speech होता है ना दोस्त, इसको हम लोग दो भाग में बांटते हैं। एक होता है हमारा Form classes, दूसरा हो जाता है Structural words. Form classes किसको बोलते हैं? Form classes बोलते हैं विकारी शब्द को, और स्ट्रक्चरल जो वर्ड्स होते हैं उसको बोलते हैं अविकारी शब्द। आप हिंदी में पढ़े होंगे, विकारी मतलब वैसे शब्द जिनका रूप बदल सकता है, वैसे शब्द जिनका रूप बदल सकता है। अरे भैया हम लोग भी तो अपना रूप बदलते हैं ना, कभी शर्ट पैंट पहन लेते हैं, तो कभी कुर्ता पजामा पहनते हैं, तो कभी धोती कुर्ता पहनते हैं।
तो हम लोग भी अपना रूप बदलते हैं, कभी दाढ़ी बड़ा बड़ा कर लेंगे, विराट कोहली जब दिखेंगे, ठीक है, कभी साधु बाबा बना लेते हैं और कभी एकदम सपाचट कर लेते हैं दोस्त। तो ये हमारा भी रूप बदलता है, उस तरह शब्द भी रूप बदलता है। तो शब्द का रूप कैसे बदलता है? तो जो शब्द अपना रूप बदलते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? विकारी, Form classes. क्लियर है? और जो शब्द अपना रूप नहीं बदलते हैं, जैसे हैं भैया हम तैसे ही रहेंगे, हम ऐसे ही रहेंगे, हम ऐसे ही बोलेंगे, आपको पसंद है तो हमको रखिए, नहीं पसंद है तो धन्यवाद। उस टाइप के जो लोग होते हैं, जो अपने वर्ड पे टिके रहते हैं, अपने शब्दों पे टिके रहते हैं, उसको बोलते हैं Structral words, यानी उसको अविकारी शब्द बोलते हैं, जिसका रूप नहीं बदलता है। ठीक है, जिन शब्दों के रूप नहीं बदलते हैं उसको हम लोग स्ट्रक्चरल वर्ड बोलते हैं। तब आप बोलेंगे सर कैसे शब्द हैं, वर्ड का अपना रूप क्यों नहीं बदलेगा? अभी हम लोग समझते हैं क्यों नहीं बदलेगा और क्यों बदलेगा। Form classes क्या होता है दोस्त? जो विकारी शब्द हैं हमारे, यहां पर आप देखेंगे कौन-कौन से होते हैं, ये सब हमारे पार्ट्स ऑफ स्पीच के पार्ट हैं, ध्यान दीजिएगा। Noun संज्ञा, Noun बोले तो संज्ञा दोस्त, pronoun बोले तो सर्वनाम, verb बोले तो क्रिया, एडजेक्टिव बोले तो विशेषण, और adverb बोले तो क्रिया विशेषण दोस्त। ठीक है, तो noun, pronoun, verb, adjective, adverb, ये लोग अपना रूप बदलते हैं दोस्त। आप बोलेंगे सर कैसे अपना रूप बदलते हैं, हम आपको बताते हैं कैसे इसका रूप बदलते हैं। अगर कोई भी एक संज्ञा ले लीजिए तो आप बोलेंगे सर संज्ञा किसको बोलते हैं? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को संज्ञा बोलते हैं। सर राम एक संज्ञा है, श्याम एक संज्ञा है। बहुत बढ़िया भैया, आप तो हिंदी में बोल दिए, अब अंग्रेजी में देखते हैं। बुक भी हमारा Noun है, मैन भी Noun है, बॉय भी Noun है, इसका रूप बदल सकते हैं? यस, बदल सकते हैं। बुक को बुक्स बना देते हैं, लिखते हैं ना जी, एक किताब बहुत सारी किताबें। अरे ये तो बुकिश नॉलेज है, यानी खाली किताबी कीड़ा वाला ज्ञान है इसके पास, सांसारिक ज्ञान ही नहीं है इसके पास। तो हम लोग क्या बोल देते हैं? बुकिश। मैन बोलते हैं ना जी, मैन को मेन बोलते हैं ना, एक आदमी बहुत सारे आदमी, रूप बदल गया ना। उसके बाद मैनहुड बोलते हैं, एकदम जोशीला आदमी, मैनहुड है इसके अंदर में, एकदम मर्दानगी है, ऐसा बात करते हैं ना। बॉय, बॉयज बोलते हैं ना, लड़कों का, प्लूरल कर दिए तो बॉयज बना दिए ना, रूप बदल गया ना इसका। मतलब Noun का रूप हम लोग बदल सकते हैं, राम के जगह राम से नहीं लिखते हैं। अगर आप राम लिखा रहता है तो राम को राम से नहीं लिख देते हैं, राम का गाय है, इट इज राम्स काउ।
नहीं बोलते हैं। pronoun, pronoun का मतलब क्या होता है? सर्वनाम, जो संज्ञा के जगह पे इस्तेमाल होगा। ही को हम लोग हीज लिख देते हैं ना जी, सी को हर लिखते हैं, हर्ष भी लिख देते हैं, माई को माइन लिख सकते हैं, आई बदल सकते हैं इसका अगर हम लोग नॉमिनेटिव केस लेंगे तो। यानी कि शब्द तो बदल रहा है ना, जगह के हिसाब से वो अपना रूप बदल रहा है। अगर यहां पर जाना है तो ऐसे, वहां जाना है तो वैसे। आप देखते होंगे हम लोग, अ, जैसे स्कूल जाते हैं तो यूनिफॉर्म पहन के जाते हैं, ठीक है। घर में रहते हैं तो कैजुअल कोई भी शॉर्ट्स पहन के, बनियान पहन के रहते हैं। अगर वही पार्टी में जाते हैं तो दोस्त बढ़िया बढ़िया कपड़ा, N S A fees, N S A fees, एकदम बाल में एकदम टकाटक करके पहुंचते हैं। तो हम लोग अपना जगह के हिसाब से रूप बदलते हैं। क्लियर है? verb देखिए, verb मतलब होता है क्रिया। राइट को क्या लिखते हैं? राइटर, रोट, राइट्स। राइटर बोले तो लिखने वाला, जो लिखता है, किताब लिखता है, कुछ भी लिखता है। रोट पास्ट टेंस है। राइट्स क्या है? सिंगुलर फॉर्म में है, verb का सिंगुलर फॉर्म है दोस्त। प्ले का वही देख लीजिए, प्लेयर, प्लेज, प्लेइंग, रूप बदल रहा है। लुक का लुक्ड, लुक्स, लुकिंग, अपना ये रूप बदल रहा है, जगह के हिसाब से अपना रूप बदलता रहता है। एडजेक्टिव का देखेंगे, स्मॉल का स्मॉलर हो जाता है। जब हम लोग कंपैरेटिव डिग्री में लिखते हैं तो क्या लिखते हैं? स्मॉलर। सुपरलेटिव डिग्री में स्मॉलेस्ट लिखते हैं, ठीक है। रेड है क्या लिखते हैं? रेडिश। ब्लैक का ब्लैकिश, ठीक है, लाली माली ये हुए है, रेडिश कलर है, ब्लैकिश है, ब्लैक का रूप बदल रहा है दोस्त। adverb का देखेंगे तो क्या होगा? adverb बोले तो क्रिया विशेषण। स्लो, वो धीरे चलता है, ही वॉक्स स्लोली, वो धीरे काम करता है, ही इज वेरी स्लो, तो बहुत धीमा है काम में, ऐसे हम लोग बोलते हैं। स्लो को स्लोली बनाते हैं, क्विक को क्विकली लिख सकते हैं, काइंड को अनकाइंड भी तो बना सकते हैं, उल्टा लिखते हैं ना भैया, लिखते हैं ना, ऑनेस्ट को डिसऑनेस्ट लिखते हैं ना। तो ये सब क्या है? हम लोग उसके वर्ड का रूप को बदल देते हैं। क्लियर हो रहा है? ठीक है। अब बोलेंगे किसका रूप नहीं बदलता है? किसी भी सेंटेंस में, किसी भी परिस्थिति में इनका जो रूप बदलता है ना दोस्त, आप अगर जेंडर चेंज करेंगे तो बदल जाएगा। जैसे हम लोग बोलते हैं राम आता है, अब वैसे बोलेंगे सीता लगाएंगे तो सीता आता है बोलेंगे, सीता आती है। जैसे ही जेंडर बदलेगा शब्द बदल जाता है। क्लियर हो रहा है? जैसे ही वचन बदलता है, वचन मतलब सिंगुलर प्लूरल, एक वचन बहुवचन, वचन बदलता है तो बदल जाते हैं, लड़का की जगह लड़के बना देते हैं। यानी जेंडर बदलेगा तो बदल देते हैं, वचन बदलेगा तो बदल देते हैं, अगर किसी को हम लोग को उल्टा करना होता है, विपरीतार्थक शब्द बनाता है, ऑनेस्ट को डिसऑनेस्ट बना देते हैं, काइंड को अनकाइंड बना देते हैं, तो ये भी तो बदल रहा है। तो इस तरह से शब्द बदलता है दोस्त, ठीक है। अब यहां पर देखते हैं Structral words. Structural वर्ड क्या हो जाता है, जिसका रूप नहीं बदलते हैं दोस्त, जिसका रूप नहीं बदलते हैं, जैसे प्रीपोजिशन, संबंध बोधक अव्यय है, ठीक है। प्रीपोजिशन को कैसे बदलते हैं, at, in, on, with, from, जितना भी प्रीपोजिशन आप इसका यूज कर लीजिए। आप बोलेंगे सर इसका रूप नहीं बदलता है, यस नहीं बदलता है, जैसे हम आपको ध्यान देते हैं। I reach school at seven o'clock, ठीक है, मैं स्कूल सात बजे पहुंचता हूं, ठीक है, यहां तक हो गया। अब आई के जगह पे हम पहले क्या कर देते हैं, वचन बदल देते हैं। आई मतलब हम एक वचन थे, अब हम बहुवचन कर देते हैं। We reach school at seven o'clock, हम लोग सात बजे स्कूल पहुंचते हैं। एट बदला, अभी हम क्या बोले थे, इसमें वचन पे बदल जाता है, ठीक है, चलिए बदल गया। अब हम स्त्रीलिंग पुल्लिंग की बात करते हैं। I reach school at seven o'clock बोल दिए, अब Sita reach school at seven o'clock बोलते हैं। हम यहां आई लगाए, वी लगाए, सीता लगाए, बदल रहा है दोस्त? नहीं बदल रहा है। अब उल्टा या सीधा कैसे भी कर लीजिए, इसका रूप किसी भी कंडीशन में नहीं बदलेगा। बिल्ली बेंच पर बैठी है, sit on the chair, bench. अब बिल्लियां लगा देंगे तो भी ऑन ही लगेगा, बिलार लगाएंगे तो भी ऑन ही लगेगा। भैया बिलार लगाइए कि बिलाई लगाइए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ऑन ऑन ही रहेगा। क्लियर है? Conjunction, and, because, that, how, hence, so, etcetera. अब यहां पर आप देखेंगे कि एंड बदलेगा, Ram and Shyam, Sita and Geeta, bench and कुर्सी, कहीं भी, भी एंड लगाइए भैया, बेंच एंड कुर्सी लगाइए, सीता गीता लगाइए, राम मोहन लगाइए, कहीं भी लगाइए, आपका एंड नहीं बदलेगा, बिकॉज नहीं बदलेगा, दैट नहीं बदलेगा, किसी भी कंडीशन में इसका रूप नहीं बदलता है। क्लियर है? अब interjection, interjection क्या बोलता है, विस्मय बोधक अव्यय है। विस्मय, सडन फीलिंग्स, चोट लग गया, आह, अरे भैया हमको चोट लगा तो हम भी करेंगे, और आपको चोट लगेगा तो आप कीजिएगा। कोई भी करे उसको वैसे ही फीलिंग आएगी। अगर सुइया हमको भुकाएगा तो हमको दर्द होगा, और आपको भुकाएगा तो आपको भी दर्द होगा। क्लियर है? तो जो सडन फीलिंग है वो हमारा interjection है। डिटर्मिनर, डिटर्मिनर का मतलब क्या होता है भैया, याद होगा हम लोग अपना डिटर्मिनर का जो क्लास किए थे, आप उसका वीडियो देखिएगा, बहुत मजे से एक्सप्लेन किया हुआ है, प्रीपोजिशन बहुत मजे से एक्सप्लेन किया हुआ है दोस्त। डिटर्मिनर क्या बोले थे, डिटर्मिनेटिव और डिटर्मिनेंट। अब यहां पर आपको देखना है डिस्क्रिप्टिव और डिटर्मिनेटिव हम लोग पढ़े थे दोस्त, a and the, any, some, every etcetera. Determiner a बदलेगा कभी भी?
She has a pen and I have a pen, boys have a cow, कहीं पर भी बदला, सब बदला, लेकिन ए नहीं बदला। लिंग बदल दिए, पुरुष बदल दिए, वचन बदल दिए, सब बदल दिए, कहीं भी ये नहीं बदल रहा है दोस्त। यानी ये सब जो है कभी नहीं बदलता है। अगला देखते हैं auxiliary verb, can, may, is, am, are, will, shall etcetera कभी नहीं बदलता है। जैसे आई के साथ अगर हम एम लगा रहे हैं, I am a boy बोलते हैं, I am a man बोलते हैं, तो अब बताइए हम एम के जगह कुछ और लगा सकते हैं क्या? I R A boy लिख सकते हैं, आई is a boy लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते हैं। तो एम एम ए रहेगा चाहे कुछ हो जाए, ठीक है। Sita is a girl, Ram is a boy, Ram लगे चाहे सीता लगे, इज इजे रहेगा दोस्त। It is a pen, सब में इजी लगेगा चाहे कुछ लग जाए, अगर सिंगुलर में लगाना है तो। intensifier, intensifier का मतलब क्या है? जोर देने के लिए, किसी शब्द पर हम जोर देते के बोलते हैं हम लोग। intensifier एक्चुअली में adverb का एक हिस्सा है दोस्त। intensifier जो है adverb का एक हिस्सा है, याद रखिएगा। किसी चीज को जोर देने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसका अलग से हम लोग इसको intensifier बोलते हैं, ठीक है। जैसे very, much, too, fairly, rather, इसका मतलब क्या होता है? अगर कोई बोले I would rather die than beg, अगर ऐसा कोई बोलता है, मतलब मैं भीख मांगने से अच्छा मरना पसंद करूंगा, अगर ऐसे कोई बोले तो हम लोग ऐसे बोलते हैं ना, ये काम करे से अच्छा है कि हम मर जाएं, मतलब क्या? I would rather die than do that work, वो काम करने से बढ़िया मर जाएं। तो उसको कैसे यूज करते हैं हम? आई लगाएं कि यू लगाएं कि सी लगाएं, सब में रैदर ही लगता है दोस्त। अब टू लगाते हैं, she is too weak to walk, आप लोग याद होगा, हम आपको बताएंगे, रिमूव टू अ क्लास लेंगे तो उसमें आपको बता देंगे। She is too weak to walk, मतलब वो इतनी कमजोर है कि चल नहीं सकती। अब वहां पर सी के जगह पे आई लगाइए, ही लगाइए, बॉयज लगाइए, राम लगाइए, बहुत सारे लड़के लगा दीजिए, टू वॉक लगेगा ही लगेगा दोस्त। क्लियर है? तो इसमें से किसी भी शब्द का अगर आप यूज करेंगे किसी भी सेंटेंस में, चाहे वो लिंग हो, पुरुष हो, वचन हो, किसी भी तरीके से ये नहीं बदलेगा। मतलब ये सब फिक्स्ड यूज करने वाले वर्ड हैं और ये सब कैसे हैं? बदलने वाले वर्ड्स हैं। तो इस तरह से हम लोग समझते हैं दोस्त कि जो Form classes और Structral words में कि ये सब जो शब्द हैं इन्हीं का यूज हम लोग Parts of Speech के अंतर्गत पढ़ते हैं। ठीक है, ये बहुत ज्यादा डिटेल्ड हम लोग समझ लिए कि अब आखिर एक सवाल आपसे पूछा जाएगा, आप बोलेंगे सर एक सवाल हमको उत्तर दीजिए, आखिर सर इसका रूप क्यों बदलता है, इसका रूप क्यों नहीं बदलता है?
क्वेश्चन हो सकता है ना, आखिर ये फॉर्म क्लास का जो चेंज इन द फॉर्म है, वाई, ये अपना रूप क्यों बदलते हैं, ये अपना रूप क्यों नहीं बदलते हैं, ये क्वेश्चन है ना। परफेक्ट, इस क्वेश्चन का आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। आखिर Form classes क्यों बदलते हैं और Structral words क्यों नहीं बदलते हैं, इसका आंसर आपको हम अगले वीडियो में देंगे दोस्त, और कैसे बदलते हैं ये भी बताया जाएगा आपको। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्त। ध्यान से इसका नोट्स बनाइएगा, और नोट्स बहुत अच्छे से बनाइएगा ताकि ये आपका पूरे एग्जाम में काम देने वाला है। ठीक है, चलिए दोस्त, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।